आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों किया आपके आपके ढाइंड स्मार्ट फून के अंदर एलडी नोडिफिकेशन इनियाबल कर सकते हों यह काफी इनायंस कर देता है आपके आपके स्मार्ट फून के लुक को और यह काफी आमेंजिंग लगता है देखने में जब भी आपको कोई notification आएगा या फिर कोई message आएगा या फिर यहाँ पर आपका smartphone charging को लगाँगे तो यह glow करने वाला है और यह काफी जबरदस लगता है देखने में तो दोस्तो इसके अंदर काफी सारे color variant भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं जैसे rainbow style spectrum one color two color three color जो भी color यहाँ पर आपको enable करना होगो यहाँ पर आप simply enable कर सकते हूँ तो दोस्तो इसे प्रकार का mobile related video content daily upload होता है देखने के लिए मिल जाएगा तो दोस्तो यहाँ पर आपको LED notification enable करने के लिए एक app install करना पड़ेगा जो कि एक काफी चोटे MB का app है और यहाँ पर आपको यह कैसे install करना है वो आगे आपको वीडियो में देखने के लिए मिल जाएगा तो दोस्तो यहाँ पर इस app को simply install कर लेना है और यहाँ पर आपको simply जैसे आप इसे open करते हो तो इस इसे आपको enable के उपर click करने के back कर देना है इसके बाद जो भी आपको यहाँ पर allow कर देना है जो भी यहाँ पर cancel हो रहगा यहाँ पर allow करके यहाँ पर आपको simply back के उपर click करके यहाँ पर ऐसे कुछ private policy आपको देखने के लिए मिल जाती है अगर आपको private policy अगर read करने होगी तो आप simply read भी कर सकती हो यहाँ पर read होने के बाद आपको simply agree के उपर click करना है और जो हमारा app का interface है वो यहाँ पर खुल चुका है और यहाँ पर काफी सरी settings आपको देखने के लिए मिल जाती है इसके बाद आपको simply main settings के अंदर चले जाना है दोस्तों और required permission के उपर click करना है इसके बाद independent light controller यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा इसके उपर आपको simply click कर देना है और यहाँ से आपको download app के उपर click कर देना है इसके बाद यहाँ पर AOE जो तीनों दीख रहे हैं इसको आपको simply तीनों के उपर जाकर यहाँ पर allow करना पड़ेगा और यहाँ पर अगर आपके smartphone के अंदर ऐसा कुछ आता है तो इसके बाद आपको simply यहाँ पर click करके इसे OK कर देना है OK के उपर जैसे क्लिक करते हो जो यहाँ पर allow हो चुका है हमारा जो इस setting है उसके बाद आपको simply यह दोनों भी आप उसी प्रकार से allow कर देने तो दोस्तों यह allow कर लेता हूं मैं और उसके बाद दिखा तो आपको आगी की settings क्या करने है तो दोस्तों यहाँ पर तीनों जो setting से वो allow हो चुकी इसके बाद आपको simply back चले जाना है back होने के बाद यहाँ पर आपको independent light controller के नीचे यहाँ पर notification access वाली setting नजर आ रही होगी उसके उपर आपको simply click करना है और enable के उपर click करके इसे notification access दे देना है इसके allow कर देना है और यहाँ पर allow करके यहाँ टिक करके यहाँ पर ok कर देना है ok जैसी करते हो दोस्तों यहाँ पर allow हो चुकिए हमारी setting और यहाँ पर tick mark भी आ चुकिए tick mark आने के बाद यहाँ पर कुछ भी आपको छेड़ चार नहीं करने optional permission बे भी आपको कुछ भी नहीं करना है इसके बाद आपको simply save के उपर click करके यहाँ पर free वाले के उपर click करना है free वाले के जैसी उपर click करते हो यहाँ पर वीडियो आ जाएगा और वीडियो देखती है हमारी setting वह successfully save हो चाहेगी तो दोस्तो इससे save करने के लिए यही कुछ आपको रास्ता अपनाना पड़ेगा वरना यह app paid है अगर आपको paid version भी लेना होगा तो इससे आप simply ले सकते हो जानी इसके बाद आपको notification के उपर click करना है आपको display on चाहिए या फिर off कप चाहिए LED notification आपका display on होगा तब या फिर off रेगा तब तो यहाँ पर always करेंगे और always on off जैसा भी होगा इसके बाद आपको कुछ भी छेड़ खाने नहीं करने इस settings के अंदर अप charging को अगर आपको charging के वक भी चाहिए तो यहाँ पर उसी प्रकार की settings कर लेने है always off और on इसके बाद नीचे चले जाना है और यहाँ पर आपको edges brightness वगेरा इस बदर कुछ भी करने की जरूरत नहीं है इसके बाद आपको simply save के उपर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको free के वाले के उपर क्लिक करना है और इसे save कर लेना है settings से successfully यहाँ पर आ चुका है दोस्तों जैसी की यह आप दर आप देख सकते हो तो दोस्तों जो हमारी third setting वो जो काफी main setting lightning setting इसको आपको ध्यान से देखना पड़ेगा तभी कुछ LED notification आप आपके smartphone के अंदर enable कर सकते हो इसके बाद lightning settings के उपर क्लिक करना है और यहाँ पर device screen corner के उपर क्लिक करना है अगर आपको corner में भी चाहिए LED notification तो यहाँ से आप settings कर सकते हो तो यहाँ पर corner में हमें नहीं चाह जो भी है वो यहाँ पर आपको select कर लेनी इसके बाद यहाँ से देखिए दोस्तों यहाँ पर setting करना है आपको notch width के यहाँ पर आपको first setting है वो यहाँ पर 80 कर देनी उसके बाद जो हमारी notch height है उसको यहाँ पर 83 के असपास यहाँ पर आपको कर देना है 82, 83 के असपास तो यह यहाँ पर 82 कर देते हैं और इसके बाद जो अमारी 3rd सेटिंग है उसको 82 कर देना है और जो 4th सेटिंग है उसको आपको 22 कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है अगर आपको थीकनेस बढ़ाने होगी इच LED नोटिफिकेशन की तो यहाँ पर देख सकते हो जो इनेबल हो चुका है उसको अगर आपको थीकनेज बढ़ाने होगी तो यहाँ से आप सिंप्ली थीकनेज बढ़ा सकते हो इसके बाद यहाँ पर लाइटनिंग प्लेश्मेंट के उपर पर क्लिक करना है अगर आपका यहाँ पर आपको नीचे चले जाना है लाइटनिंग मोड में तो यहाँ पर यह पूछ रहा है कि आपको कंटिनिवसली चाहिए या फिर यह 50% से अगर आपकी बैटरी लेट चार्ज होगी तो यह बंद हो जाएगा एटोमेटिकली तो दोस्तों यहाँ पर कंटिनिवसली भी रख सकते हो और यहाँ पर 50% सकाई भी रख सकते हो तो यहाँ पर एच कलर अमांट के उपर क्लिक करना है अगर यहाँ पर आपको रेंबू के उपर क करना है तो वन कलर के उपर क्लिक करना है और यहाँ से आप सिंपली से चेंज कर सकते हो जो आपको कलर चाहिए वह यहाँ पर आप सिंपली रख सकते हो तो दोस्तों यहाँ पर आप सिंपली कलर चेंज कर सकते हो इसके बाद टू कलर आपको रखना होगा दो कलर में तो यहा पर 3 colors के उपर क्लिक करना है और जो हमारा 3 colors में यहां पर यहां पर देख सकते हो, काफी अच्छी तरके से यहां पर से हो चुका है, तो दोस्तों यहां पर rainbow style के उपर क्लिक कर देना है, rainbow style काफी बेटरिन लगता है, इसके बाद यहां पर lightning प्लेस्मेंट के यहां लाइटनिंग एफेक्ट के ओपर आपको सिंप्ली क्लिक कर देना है यहां पर आपको तीन ओप्षन देखने के लिए मिल जाते है नॉर्मल ग्लो एंड डैश नॉर्मल के अंदर ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों और अगर इसको ग्लो करते हैं आप तो जो अमारे अराउंड नौच है वो यहां पर ग्लो हो जाती है अगर आप इसे डैश करते हो तो डैश डैश वाला यहां पर ओप्षन आपको देखने के लिए मिल जाता है इसके बाद मैं अगर आपको सिंप्ली ग्लो के उपर क्लिक करना है अगर आपको इसकी स्पीड बढ हो चुकी जैस जैकि आप यहां पर देख सकते हैं सेटिंग से सक्सेस्पूली आ चुका है तो दोस्तों इसके बाद आपको सिंप्ली नीचे आ जाना है और प्रिव्यू के उपर क्लिक करना है तो दोस्तों यहां पर आप प्रिव्यू देख सकते हो और यहां पर देख सकते तो आपके mobile के अंदर और इस LED notification को enable कर सकते हो तो दोस्तों मिलते अगले उड़े में तब तक के लिए बाई